Hello friends, welcome to Mini's Veg Corner. इस बार मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल bomb cake की रेसिपी लेके आई हूँ, जो अभी बहुत ट्रेंड में भी है और ये बहुत ही यूनिक केक है कि कोई भी इसको देखता है ना तो एक बार के लिए बहुत सरप्राइज रह जाता है। तो ये केक बनाना बहुत इजी भी है, आप इस केक को ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आपको रेसिपी पसंद आए इसको ज़रूर लाइक करना, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो देर किस बात की, चलो शुरू करते हैं।
Bomb cake बनाने के लिए सबसे पहले अपन को केक का बेस बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं चॉकलेट बेस बना रही हूँ, तो इसके लिए मैंने वन Cup यहाँ पे सबसे पहले Maida लिया है, वन टेबल स्पून मैं यहाँ पर पाउडर शुगर ले रही हूँ। फिर मैंने यहाँ पे two table spoon cocoa powder के लिए। अगर आप नॉर्मल केक बना रहे हो, चॉकलेटी नहीं बना रहे, तो आप Coco powder मत डालना, बाकी सब चीज़ें आप डाल सकते हो सेम इसी मेजरमेंट से। फिर आप इसको अच्छे से स्ट्रेनर की मदद से सीव कर लो और फिर इसमें अब आपको मैं सीक्रेट Ingredient बताती हूँ किससे अपना जो केक है ना बहुत सॉफ्ट बनेगा। आप टू टेबल स्पून रिफाइंड oil की डालो। ऑयल जो होना चाहिए वो ऐसा होना चाहिए जिसमें बिल्कुल स्मेल ना हो। फिर उसके बाद इसमें वन फोर्थ Cup यहाँ पे आप condensed milk का डालना। ये जो condensed milk है मैंने घर पे ही बनाया था, अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए हो तो do comment, मैं ज़रूर शेयर करूँगी, वरना आप मार्केट से भी इजीली ला सकते हो। और फिर इसको अच्छे से एक बार के लिए मिक्स करो और अच्छे से मिक्स करने के लिए अपन इसमें नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध डालेंगे। आपको जो Milk है वो उतना ही डालना है कि अपना बैटर जो एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का हो जाए। मैंने यहाँ पे हाफ Cup जो है वो Milk का डाला। अब दो सबसे मेन चीज़ें जो आपको डालनी है वो है, एक तो वन फोर्थ टी स्पून आपको Baking soda का डालना है और हाफ टी स्पून आप इसमें Baking powder का डालो और एकदम हल्के हाथ से इसको मिक्स करना है, ओवर मिक्स मत करना। हल्के हाथ से इसको मिक्स करके अपने केक टिन के अंदर अपना बैटर को आपको डालना है। जो मैंने यहाँ पे केक टिन यूज़ किया है वो है फोर इंच का। आप मैक्सिमम सिक्स इंच का केक टिन यूज़ कर सकते हो bomb cake के लिए। फोर इंच के अंदर बहुत अच्छी हाइट आ जाएगी, तो आप ये भी यूज़ कर सकते हो। इसको पहले आप ग्रीस कर लो अच्छे से ऑयल से या घी से किसी से भी, और फिर इसमें अपना बैटर डाल के इसको दो से तीन बार टैप कर दो। मैं इसको अवन में बना रही हूँ वन एट्टी डिग्री पे थर्टी मिनट्स के लिए मैंने इसको डाल दिया था, बट आप गैस पे ही बना सकते हो मीडियम फ्लेम पे थर्टी मिनट्स के लिए। तो अब मैं आपको अंदर का bomb दिखा देती हूँ कैसे आया था। उसके अंदर एक तो यूटेंसिल आया था bomb के साथ, बहुत बार होता है एक प्लेट भी आती है। अपन इसके ऊपर अपना जो होगा केक वो प्लेस करेंगे, बट अब इसको लॉक कैसे करेंगे? जो सबसे बड़ा ये जो सर्किल है ना, ये सबसे पहले आएगा, उसके बाद जो तीन लेयर है वो इसके ऊपर आएगी। तो इसको इसी तरीके से लॉक करना तो ही ये लॉक होएगा। फिर इसको लॉक करने के लिए अपन को इसके बीच के अंदर विक डालनी पड़ेगी। इस केक के साथ पांच विक के पैकेट आया था, जो ये पांच विक है उसको आप यूज़ करके इसको बर्न कर सकते हो।
अपने थर्टी मिनट्स हो गए हैं, मेरा केक स्पॉन्ज बहुत अच्छे से एक दो घंटे में ठंडा हो गया और कितना सॉफ्ट बना है। तो मैंने क्या किया, इसकी जो ऊपर की हार्ड लेयर है वो इसके निकाल दी, वो आप हमेशा निकाल देना। फिर उसके बाद मैंने इसको तीन लेयर में कट कर लिया। अगर आपका तीन लेयर में कट नहीं हो तो आप दो लेयर में भी कट करके अपना केक बना सकते हो। फिर इसकी जो तीनों लेयर कट हो गई, तब मैंने जो अपना केक बोर्ड है उसके ऊपर थोड़ी सी व्हिप्ड क्रीम लगाई और अपनी फर्स्ट लेयर जो है उस पर प्लेस करी और उसके ऊपर मैंने शुगर सिरप से उसको कोट किया। शुगर सिरप आप नॉर्मल पानी लो, उसमें थोड़ा सा पाउडर शुगर डालो और अपना शुगर सिरप रेडी है। और आप इसको शुगर सिरप से कोट करोगे तो बहुत मॉइस्ट बनेगा, बहुत सॉफ्ट बनेगा केक और उसके ऊपर आप इसको व्हिप्ड क्रीम से लेयर कर दो। और ऐसे ही जैसे मैंने ये स्टेप किया वैसे ही आपको बाकी के तीन स्टेप करने हैं, मतलब बाकी की जो दो लेयर है उसमें भी आपको सेम इसी तरीके से करना है। शुगर सिरप लगाओ, व्हिप्ड क्रीम लगाओ और इसको अच्छे से कोट कर दो। देखो मैं हमेशा क्या करती हूँ ना, एक बार एक अच्छे से लेयर लगा लेती हूँ व्हिप्ड क्रीम की, फिर उसको टेन मिनट के लिए मैं अपने जो केक है उसको फ्रिज में रख देती हूँ कि वो एक बार अच्छे से उसमें सेट हो जाए, उसमें सारी केक और उसके अंदर जो क्रीम है वो अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पे मैं टेन मिनट्स के लिए एक लेयर लगा के इसको रख रही हूँ। टेन मिनट्स हो गए हैं तो अब अपन डेकोरेशन स्टार्ट करेंगे। तो डेकोरेशन के लिए मैंने क्या किया, एक तो पिंक कलर की व्हिप्ड क्रीम ले ली और थोड़ी सी ऊपर एक और शेड के लिए वाइट कलर की ले ली और यहाँ पे डबल शेड का जो होगा अपना केक बन जाएगा। तो आप दोनों कोई सा भी कलर ले सकते हो जो आपको पसंद हो और फिर आप या तो स्क्रैपर की मदद से या नाइफ़ की मदद से या बहुत सारे बार यूज़ होता है कि अपन कार्ड भी यूज़ कर लेते हैं, किसी भी चीज़ की मदद से इसको अच्छे से प्लेन करो। जितना प्लेन आपसे हो सके ना उतना अच्छे से इसको एकदम अच्छे नीटनेस के साथ इसको प्लेन कर दो। फिर इसके अंदर ड्रॉप्स बनाने के लिए मैंने क्या किया, न्यूट्रल जेल लिया, उसमें पिंक कलर डाल के इसको एक कोन में भर के मैंने ड्रॉप्स बना दी। वरना अगर आपके पास वाइट चॉकलेट हो तो आप उसको ही मेल्ट करके उसमें कलर डाल के उसको ड्रॉप्स एज ए ड्रॉप्स आप उसको यूज़ कर सकते हो। फिर इसके डिज़ाइन के लिए मैं यहाँ पे नोज़ल यूज़ कर रही हूँ नूर की एन वन। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में सारी चीज़ें अच्छे से मेंशन कर दूँगी, सारे Ingredient, कौन कौन सी नोज़ल मैंने यूज़ किए। तो अगर आपको ये डेकोरेशन अच्छा लगा तो आप इस डेकोरेशन के साथ अपने केक को और ब्यूटीफुल बना सकते हो।
फाइनल मैंने इस पर गोल्डन बॉल्स और थोड़ी सी स्प्रिंकल लगा के इस पर एक हैप्पी बर्थडे का प्यारा सा टैग लगा दिया। तो आप खुद देखो अपना केक कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। किसी को भी ये केक मिलेगा ना तो तो बहुत ही खुश हो जाएगा। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना। अब अपन असेंबल करते हैं अपना जो bomb cake है उसको। आप आराम से आप केक को प्लेस कर दो एकदम सेंटर में। फिर जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि जो बड़ा वाला सर्किल है वो सबसे पहले आएगा, बाकी की लेयर उस पर वन बाय वन आ जाएगी। तो अब बस इसको विक की मदद से इसको लॉक कर दो। एक बीच में सेंटर में होल आपको खुद दिख जाएगा, उस होल के अंदर ये विक डल जाएगी। तो बस अब तो दिल थाम के बैठ जाओ, अपना bomb cake है ना बहुत मस्त शोर मचाने वाला है, बहुत मज़ा आएगा। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए इसको ज़रूर लाइक करना, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। एंजॉय।